लाखों दर्शकों का भरोसे मंद न्यूस चैनल आर नाइन भारत आज ये साजंगी तलाब और पहार का निरक्षों के दुरान कहा वही निरक्षों के दुरान डियम सुब्रत कुमार सेन सहे प्रिधान सची उस अंतोस कुमार मल भी मौजूद थे हुशेन ने कहा बिहार के मुखे मंतरी नितिश कुमार द्वारा 2013 इश्वी में शाजंगी पहार और तलाब को विक्षित करने की बात कही थी लेकिन कुरोना काल के कारण विकास और रुद्ध हो गया लेकिन आब इसे विक्षित क्या जाएगा वहीं उन्होंने भागलपूर की चौमुखी विकास के लिए कई योजनाओं के बारे में भी एहम जानकारे देते हुए नातनगर के आईरवेदी कॉलेज को बढ़ावा देने की बात कहे जिसका डीपियारों तयार किया जा रहा है आरविंद कुमार भागलपूर दिया जो ही देर हुई लेकिन अभी देर आये हैं दुरिस्ता हैं तो यहां डियम साहब और टीम और टूरिजम अपनी पूरे आर्टिट्रिक्ट टीम के साथ आये हैं इस तालाब को डेवलप किया जाएगा मुखमंत्री जी का उसी वक्त का वादा है उसको निभाएंगे और इस सब्सक्राइब किया है अभी हम लोग इसको डेवलप करने के लिए पूरी तरह काम शुरू हो गया है और खुद सब्सक्राइब यहां पर विशेस तोर पर इसके लिए इसके लिए भागलपुर की जनता के बीच में एक उतसा है और यह सिर्फ वादा नहीं है बलके काम सब्सक्राइब करने लगा है और इन्होंने बहुत बड़े-बड़े काम किये हैं कही जगा इसको भी एक करेंगे और जो टुरिजम मिनिस्टर है मुखमंत्री जी दोनों को मैंने चिट्री लिखी थी इसके बाद से ही यह सब अक्रिविटी शुरू हुई है मुझे खुश असी करोड की लागत से जो हमारे ही सूत मिल थी वहां पर प्लग एन प्ले बनने जा रहा है तो सीपेड चालिस करोड की लागत से वहां पर बन रहा है तो भागलपुर मैं तरक्कियों इसके लिए पूरा काम कर रहे हैं क्योंकि मैं यहीं से मलसी हूं सरकार में मंत्री हूं इसलिए यहां की बात को सरकार में रखने का काम हम लोग कर रहे हैं